Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कल Wednesday के दिन मार्केट किस प्रकार से काम करने वाला है, Nifty bank Nifty दोनों के इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या होने वाले हैं। तो अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिलती है। साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस कर सकते हो, कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं सबसे पहले चार्ट के ऊपर। तो Nifty का चार्ट हमने ओपन कर लिया और Nifty आप देखोगे तो आज इसने लाइफ टाइम हाई भी, हाई भी बनाया है और साथ में लाइफ टाइम हाई के ऊपर क्लोज भी करके गया है, क्लोजिंग बेसिस पे भी लाइफ टाइम हाई क्लोज करके गया है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो हमारा चार्ट पैटर्न था बड़े टाइम फ्रेम पे, वीकली टाइम फ्रेम पे, इस टाइम फ्रेम के अंदर यहाँ पे आपको मैंने बताया था कि ये जो वीकली एनालिसिस का वीडियो था, और मैंने यहाँ पे ये अभी नहीं, ये तीन महीने पहले, ये छह महीने पहले की बात है, ठीक है, कि ये चार्ट पैटर्न बना हुआ है। अब देखो ये एक राइजिंग वेज पैटर्न है और इसके अंदर ये अप साइड में चल रहा है, ठीक है। और अप साइड में जाने के बाद में यहाँ पे आप देखोगे कि ये इसने ये वाला छोटा सा एक चार्ट पैटर्न बनाया था। अब ये छोटे चार्ट पैटर्न के अंदर आप देखोगे कि यहाँ पे ये बार बार में क्या कर रहा था, यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, यहाँ पे दो बार रेजिस्टेंस फेस किया और यहाँ पे चला गया था। तो मैंने बोला था कि ये यहाँ से जब निकलेगा ना तभी इसके अंदर क्या होने वाली है, बड़ी तेजी होने वाली है। अब यहाँ पे निकल करके ये ऊपर क्लोज तो करके गया है, अब देखते हैं कि ये सस्टेन करता है या नहीं। अगर ये एक दो दिन भी सस्टेन कर गया ना, ठीक है, तो यहां से फिर इसके अंदर एक लगभग 500 से 800 पॉइंट का तेजी है वो आपको देखने को मिलने वाला है वापस से। अब यहाँ पे वो ऊपर के अंदर क्यों जाना चाहिए, देखो यहाँ पे सबसे पहले तो ये चार्ट पैटर्न है, इस चार्ट पैटर्न को आप डिसेंडिंग ब्रॉडनिंग चार्ट पैटर्न बोलोगे, ठीक है। और ये यहाँ से ब्रेकआउट दे करके गया है, और ब्रेकआउट से पहले की बात करें तो यहाँ पे ये गया, फिर से नीचे आया, फिर ऊपर चला गया, फिर से नीचे आकर के वापस ऊपर में गया है, यानी कि ये नीचे आ नहीं रहा था, ठीक है, क्या नहीं कर रहा था, नीचे आ नहीं रहा था। और यहाँ पे हम बात करें तो ये वाला जो एरिया है यहाँ पे 21,765 का, ये 21,765 का एरिया बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की जैसे काम कर रहा था, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे कंटिन्यूअसली यहाँ तक इसने रेजिस्टेंस फेस करवाया, उसके बाद में यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करवाया, यहाँ पे रेजिस्टेंस, और जब ऊपर निकला तो फिर यहाँ पे सपोर्ट सपोर्ट सपोर्ट, ठीक है। अब ये इसके ऊपर सस्टेन करके निकल चुका है, तो इसका मीनिंग ये है कि ये यहां से अपसाइड दिखाए, और अपसाइड में दिखाने के लिए आप देख सकते हो कि ये इस टाइप का यहाँ पे इस टाइप का पुल बैक लेकर के ब्रेकआउट देने की कोशिश की है। तो अब यहाँ पे टारगेट डिसाइड करना है, तो यहाँ से यहाँ तक का हम फीवो का रेशियो लगाते हैं, तो ऊपर के अंदर हमारे टारगेट हैं वो आते हैं, वो हमारे टारगेट होंगे। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, ये कोई डेली वीकली एनालिसिस का वीडियो तो है नहीं, यहाँ पे हम बात करेंगे इंट्राडे के अंदर कौन कौन से लेवल हैं जो कल के अंदर आपको रेजिस्टेंस और सपोर्ट के जैसे देने वाला है ये, ठीक है। तो आपको ध्यान ये रखना है सबसे पहले तो कि जब ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया है ना, तो हो सकता है कि ट्रेंड लाइन के टेस्टिंग के लिए ही आ जाए, ठीक है। तो एक तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। दूसरा ये हो सकता है कि यहाँ पे जो अभी लाइफ आई है इसी के पास में से लेकर के जो ट्रेंड लाइन है उसके पास में ये एक रेंज का फॉर्मेशन भी कर दें, तो ये भी चीज आपको ध्यान में रखनी है। अब मैं लेवल आपको बता देता हूं, 15 मिनट का चार्ट है उसके ऊपर लेके चलते हैं। अब 15 मिनट पे आप देखोगे तो यहाँ पे पूरा दिन इसने क्या किया, एक रेंज टाइप से ये फॉर्मेशन की थी, ठीक है। और मॉर्निंग के अंदर हालांकि ये ऊपर यहाँ पे, ठीक है, ये यहाँ पे नहीं, सॉरी, यहाँ पे 9:15 पे यहाँ पे ओपनिंग दिया, थोड़ा सा नीचे आया लेकिन वापस ऊपर चला गया था, फिर लाइफ I के पास में जाकर के थोड़ा नीचे आया था। अब ये लाइफ I तो हो चुका है, जो भी चीजें हैं वो हो चुकी हैं। अब आपको क्या करना है, देखो तो आपको सिंपल चीज ये रखनी है कि ये वाला जो लेवल है ना 22,185 का, इस 22,185 के ऊपर बना रहेगा तब तक हम मानेंगे कि यहाँ पे तेजी हो सकती है। इसके नीचे जैसे ही आएगा तो फिर हम मानेंगे कि वापस से जो ये इंट्राडे के स्विंग लो है ये वाला 22,085 और ये वाला जो लो है 22,050 के, ये टेस्ट कर सकता है। तो अब मैं एक एक लेवल है वो आपको बता देता हूँ। ऊपर के अंदर आपको ध्यान में रखना है, ये जो जोन मैंने आपको बताई है वो आपको ध्यान में रखना है, इसके ऊपर सस्टेन करता रहेगा तब तक आपको ध्यान में रखना है 22,215 का जो लेवल है, ठीक है, जो कि आज का लगभग हाई है, ठीक है, 22,215 के लेवल के ऊपर निकलना चाहिए। और कब निकलना चाहिए, यहां पे ये एक रेंज का फॉर्मेशन करे, ठीक है, और फिर ये ऊपर में निकलेगा तो आप 22,215 के ऊपर ट्रेड ले सकते हो। और जैसे ही आप ट्रेड लोगे तो आपका जो टारगेट है वो होने वाला है यहाँ पे 22,265 का पहला टारगेट होगा, इसके ऊपर जाता है तो 22,300 का सेकंड टारगेट होगा और इसके ऊपर 22,375, ठीक है, 22,375 का यहाँ पे थर्ड टारगेट होगा। और 22,375 के बाद में ये जाता है तो ऊपर के अंदर 22,425, ठीक है, और 22,475 ये रेजिस्टेंस की जैसे काम करेंगे। तो यहाँ पे ये ऊपर के अंदर आपको टारगेट या फिर रेजिस्टेंस के जैसे दिमाग में रखने हैं कि Nifty के ये रेजिस्टेंस या टारगेट होंगे अगर ऊपर चलता है तो। नीचे की बात कर लेते हैं तो नीचे में यहाँ पे मैंने आपको बोला कि ये रेंज के नीचे नहीं आना चाहिए और रेंज की वैल्यू मैंने आपको बोली 22,185 का, इस 22,185 के नीचे नहीं आना चाहिए। ये तो एक इंपॉर्टेंट हो गया। अगर आप इसको, क्योंकि ये 15 मिनट का चार्ट है, तो अगर आप इसको 3 मिनट के चार्ट के ऊपर जाकर के देखोगे तो ये जो लेवल है यहाँ पे मैंने थोड़ा बड़ा बताया है, लेकिन जो यहाँ पे सात जो पॉइंट लेवल है वो है हमारा 22,200 का। इस 22,200 के नीचे आते ही मार्केट के अंदर थोड़ी वीकनेस शुरू होगी और बाईस के नीचे चला गया तो फिर मार्केट के अंदर थोड़ी ज्यादा कमजोरी हो सकती है। अब मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ लेवल, ये आप ट्रेंड लाइन छोटी सी ड्रॉ कर सकते हो और इस ट्रेंड लाइन की वैल्यू आप देखोगे तो नीचे के अंदर ये हो सकता है इस ट्रेंड लाइन के पास में आ जाए, ठीक है। हो सकता है कि यहाँ पे ऊपर ओपन होकर के ये ट्रेंड लाइन है उसको टेस्ट करके फिर चला जाए। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है 22,200 का लेवल या फिर 22,170 का लेवल, ये दोनों में से आप कोई भी ध्यान रख सकते हो। 22,270 के लेवल के नीचे अगर आकर के सस्टेन कर गया तो जो लो बने हुए हैं, ठीक है, 22,135 के, ये आपके टारगेट होंगे और उसके नीचे 22,090 का जो लेवल है वो आपका टारगेट होगा। 22,090 के नीचे एक बार सस्टेन कर गया तो फिर सीधा आपका 22,050 और 22,015 का जो टारगेट है वो आपको आता हुआ दिखने वाला है इंट्राडे के अंदर ही। तो ये Nifty के इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल है और ये हमारी प्रोफेशनल ट्रेडिंग के ऊपर बेस्ड है। अगर ये लेवल आपको न-, निकालने नहीं आते हैं और कैसे निकालते हैं, Swing Trading कैसे करनी है या फिर इंट्राडे ट्रेडिंग कैसे करनी है, इन्वेस्टमेंट किस टाइप से करना है, किस टाइप से रिसर्च करनी है, खुद से किस टाइप से हमारी जो, अ, ट्रेडिंग है उसकी जर्नी को शुरू कर सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे हमने एक कोर्स लॉन्च कर रखा है। उस कोर्स के अंदर हमारा जो यहाँ पे न्यू बैच है वो 6 मार्च से शुरू होने वाला है। इस कोर्स के अंदर आप एनरोलमेंट कर सकते हो। इसमें आपको बेसिक से लेकर के एडवांस तक, यानी कि कंप्लीट टेक्निकल एनालिसिस, ठीक है, जीरो से आपको सिखाया जाएगा एडवांस तक, और उसके बाद में आपको प्रोफेशनल ट्रेडिंग ये भी आपको सिखाई जाएगी, जिसके अंदर आपको एक डायमंड गेट स्ट्रेटजी है वो बताई जाएगी। वो बहुत बेहतरीन है, यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको समझ में आने वाली है। जो लोग ज्यादा पढ़े हुए नहीं हैं उनको भी ये बहुत इजी तरीके से समझ में आ जाती है। तो ये दोनों कोर्स हमारे ही, अ, यहाँ पे लॉन्च किए गए हैं, तो यहाँ पे आप इनके अंदर एनरोलमेंट कर सकते हो। न्यू बैच है वो 6 मार्च से शुरू होगा। दोनों कोर्सेज की जो फीस है वो इक्कीस हजार रुपए रखी गई है, बहुत कम फीस है, ज्यादा फीस नहीं है। अगर आपको ज्यादा लग रही है तो आप यहाँ पे जब कोर्स लोगे तब आपको ये बिलीव होगा कि ये ज्यादा नहीं है। प्रोफेशनल ट्रेडिंग के अंदर जो यहाँ पे स्ट्रेटजी बताई जाएगी उसके अंदर आपको सिंगल ट्रेड के अंदर ये, अ, इस टाइप की जो फीस है वो रिकवर कर सकते हो। ये कोई बहुत ज्यादा नहीं है, जब आप आओगे तब आपको लगेगा कि एक्चुअल में है क्या चीज है। आपको एनरोलमेंट करना है तो हमारे जो नंबर दिए गए हैं इनके ऊपर कॉन्टेक्ट करना है, अदरवाइज आप खुद से भी एनरोलमेंट कर सकते हो। नीचे यहाँ पे, अ, जो डिटेल्स मांगी गई हैं वो आपको हमें व्हाट्सअप करनी होगी और साथ में जो यहाँ पे यूपीआई आईडी है इसके ऊपर आपको पेमेंट करना है, या फिर, अ, जो क्यूआर कोड है उसको आप स्कैन करके हमें पेमेंट कर सकते हो। ये कोई भी पेमेंट मेथड आप यूज करके पेमेंट करोगे और साथ में स्क्रीनशॉट हमें सेंड करोगे तो आपका एनरोलमेंट हो जाएगा। अब चलते हैं यहाँ पे bank nifty के चार्ट के ऊपर। तो bank nifty की बात कर लेते हैं तो bank nifty भी यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से क्लोज करके गया है। यहाँ पे अगर इसका बड़ा चार्ट आप देखना चाहते हो तो यहाँ पे ये चार्ट आप देख सकते हो।
ये एक चार्ट पैटर्न बना हुआ है और बुलिश चैनल है, इसके अंदर डाउन साइड के अंदर यहाँ पे बार बार में इसने सपोर्ट लिया है और यहाँ पे मैंने आपको बहुत बार बोला है, ठीक है, ये जब जब यहाँ पे आया है ना, जब फर्स्ट टाइम पे आया था तब भी मैंने बोला था, यहाँ पे सेकंड टाइम पे आया यहाँ पे भी बोला, ठीक है, जब ये वापस ऊपर जाकर के नीचे आ रहा था तब भी मैंने बोला था कि यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया। और क्यों है वो? क्योंकि यहाँ पे चैनल की डाउन साइड की ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, हॉरिजॉन्टल लाइन का सपोर्ट है, दो कंफर्मेशन हो गई, फर्स्ट ये वाली हो गई, सेकंड ये वाली होगी, थर्ड वाली आप देखोगे तो ये जो वेव है तो यहां से यहां तक की अगर फीबो का एक रेशियो लगाते हो तो यहां पे आपको फीबो का 61.8% का यहां पे लेवल दिखेगा जो कि 44,600 के पास में आता है। तो ये भी आप लेवल, ये वाला जो लेवल है यहां पे सपोर्ट देता है, तो थर्ड कंफर्म, थर्ड कंफर्मेशन आपकी फीबो का हो गया। और साथ में यहां पे आप देख सकते हो यहां पे इसने एक हैमर कैंडल बनाई थी, यहां पे आप देखोगे कैंडल स्टिक का एक क्या फॉर्मेशन किया है, रेंज फॉर्मेशन किया है, उसका ब्रेकआउट भी दिया है। और अभी आप देखोगे चार कंफर्मेशन तो ये हो गई थी, अभी आप देखोगे तो डाउन साइड में आया था, ऊपर गया, फिर से नीचे आया और फिर यह यहां पे जाकर के ऊपर में चला गया, तो डबल बॉटम भी क्रिएट करके चला गया है। तो यहां पे आपको क्लियरली विजिबल है कि इतनी सारी कंफर्मेशन है, इतने सारे लोग ये बोल रहे हैं, ठीक है, इनको लोग बोलोगे क्योंकि हर एक कंफर्मेशन एक लोग के जैसे मानोगे। तो ये आप देखोगे कि यहां पे वापस अपसाइड का जो ये ट्रेंड लाइन है उसकी तरफ मूवमेंट करता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो अब देखते हैं कि Nifty सॉरी bank Nifty है वो 50,000 कब जाने वाला है, लेकिन इस बार 50,000 जा सकता है, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि ये अप्रैल तक जा सकता है। अभी मार्च में मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि मार्च में आप देखोगे कि ये सीधा चला जाता है तो यहाँ पे ये रेजिस्टेंस फिर से इसके पास में ही है, 49,000 के पास में ही है, लेकिन थोड़ा टाइम बिता करके जाता है। हो सकता है कि प्रीवियस जो लाइफ आई है उनके पास में जाकर के थोड़ा सा स्विंग ले और उसके बाद में वापस से अपसाइड में जाए, तब ये जा सकता है। डायरेक्टली मैं नहीं बोलूंगा कि ये सीधा सीधा चला जाएगा। तो अप्रैल 15 या ये मान सकते हो आप, जो अप्रैल का फर्स्ट हाफ है उसके आसपास ये 50,000 तक जा सकता है मेरे अकॉर्डिंग। तो अब देखते हैं जो भी है वो देखा जाएगा, लेकिन चार्ट आपको ये बोल रहा है कि यहां से जो फर्स्ट रेजिस्टेंस था, जो कि मैं ये बात कर रहा था, ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है 46,375 का, ठीक है, ये रेजिस्टेंस क्रॉस कर गया, उसके ऊपर निकलता था तो यहां पे मैंने बोला था कि ये वाला जो रेजिस्टेंस एरिया था लगभग यहाँ पे आप देख सकते हो ये ग्रीन लाइन है, इसका रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलने वाला था 46,900 का, और बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया था क्योंकि यहाँ पे घूम के आया था, ठीक है, यहाँ से नीचे, फिर यहाँ पे जाकर के इसने रेजिस्टेंस किया था, तो ये अब पार हो चुका है, क्लोज कर चुका है यहाँ पे, ठीक है। अब देखना यह है कि ये थोड़ा सा यहाँ पे रेंज का फॉर्मेशन करके निकलता है या फिर ये पुल बैक लेकर के निकलता है या फिर यहाँ पे ही एक दिन वेट करके फिर निकल जाता है। बस यही तीनों चीजें हो सकती हैं, ज्यादा इसके अंदर आपको दिमाग नहीं लगाना है। मैं लेवल आपको बता देता हूं, ऊपर के अंदर निकलता है तो ये वाले जो लेवल है 47,250 के, ठीक है, वो आपको लेवल देखने को मिलेंगे। और उसके ऊपर चलते हैं तो ये वाले जो लेवल हैं 47,425 के, ये आपको देखने को मिलने वाले हैं। और कल की डेट के अंदर हो सकता है कि ये, ये वाला जो लेवल है 47,550 के ये भी आपको क्लेम करता हुआ दिखे। तो ये सारे लेवल आपको ध्यान में रखने हैं। मैं इंट्राडे के लेवल हैं वो भी आपको बता देता हूं। तो यहाँ पे दोनों ही साइड के लेवल बताता हूं। अब देखो जो हमारी डाउन साइड की trend line, sorry horizontal line थी, यहाँ पे रेड ग्रीन वाली, इसके अंदर भी आप देखोगे कि ये किस टाइप से मूवमेंट किया है। मैं यहाँ पे थोड़ा सा साइकोलॉजी आपको बताता हूँ। यहाँ पे जब भी ये हॉरिजॉन्टल लाइन के पास में आया तो इसका रेजिस्टेंस फेस किया, तो इसी के पास में कंसोलिडेशन किया, हालांकि ज्यादा नीचे नहीं आया, ऊपर गया, फिर से थोड़ा सा नीचे आया और सपोर्ट लेकर के वहीं से चला गया। अब सेम ये जो कंसोलिडेशन टाइप का दिखा ना, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ये सेम कंसोलिडेशन टाइप का दिख रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे भी ये हो सकता है कि ये थोड़ा सा ऊपर जाकर के एक बार इसके पास में आए, ठीक है, और जब ये आएगा ना तो उसके पास में सपोर्ट लेकर के फिर से अपसाइड में जा सकता है। सेम ये वाला जो है पैटर्न यहाँ पे रिपीट करने की कोशिश कर सकता है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अब मैं इंट्राडे की लेवल की बात करूं तो यहां पे ऊपर में आपको ध्यान रखना है सैंतालीस हजार एक सौ पैंतीस का, ठीक है। सैंतालीस हजार एक सौ पैंतीस के ऊपर निकलता है तो जो रेजिस्टेंस लेवल निकलेगा वो है हमारा सैंतालीस हजार दो सौ पच्चीस का। नेक्स्ट वाला उसके ऊपर जाता है तो सैंतालीस हजार चार सौ का लेवल हमारा रेजिस्टेंस होगा, उसके ऊपर सैंतालीस हजार पांच सौ पच्चीस का, ठीक है। उसके ऊपर जाता है तो सैंतालीस हजार सात सौ पच्चीस और सैंतालीस हजार आठ सौ पिचहत्तर, ठीक है, सैंतालीस हजार आठ सौ पिचहत्तर के लेवल हैं, वो आपको रेजिस्टेंस के जैसे देखने को मिलने वाले हैं। तो इनको आप ध्यान से यूज कीजिएगा। नीचे के अंदर हम बात कर लेते हैं तो नीचे में ये वाला जो एरिया है उसके नीचे वापस आता है तो ये आज के जो स्विंग लो है यहाँ पे आ सकता है, और उनके नीचे आता है तो ये वाले जो लो है यहाँ पे भी आ सकता है। तो मैं यहाँ पे पूरे के पूरे लेवल लिख के बता देता हूं। सैंतालीस हजार साठ का जो लेवल है उसके नीचे नहीं आना चाहिए। अगर इसके नीचे आता है, एक तो ये ही सपोर्ट एरिया है, अगर इसके नीचे आता है तो नीचे में फिर आपको जो सपोर्ट दिखेगा वो आपको सपोर्ट दे, देखने को मिलने वाला है छियालीस हजार नौ सौ अस्सी का, ठीक है। छियालीस हजार नौ सौ अस्सी के नीचे आता है तो छियालीस हजार आठ सौ नब्बे का जो लेवल है वो आपको देखने को मिलेगा, और उसके नीचे आपको आता है तो छियालीस हजार आठ सौ का जो लेवल है वो आपको सपोर्ट दे, देने वाला है। इसके नीचे आता है तो छियालीस हजार सात सौ, छियालीस हजार पांच सौ पचहत्तर, छियालीस हजार सात चार सौ पचहत्तर, छियालीस हजार तीन सौ पचहत्तर और छियालीस हजार दो सौ, ये लेवल आपको देखने को मिलने वाले हैं bank nifty के अंदर। तो इन लेवल को आप नोट करके रखिएगा। अगर ये नहीं निकालने आते हैं, आपको सीखनी है ट्रेडिंग, अगर आपको सच में ट्रेडिंग के अंदर करियर बनाना है तो हमने कोर्स लॉन्च कर दिए हैं, उनके अंदर आप ज्वाइन कर सकते हो और बहुत बेहतरीन तरीके से इजी वे के अंदर और बहुत क्वालिटी कंटेंट आपको और बहुत क्वालिटी की वाली जो स्ट्रेटजी है वो बताई जाएगी, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.